Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की वीडियो में हम लोग 1 जनवरी 2022 का पेपर टू का इंग्लिश का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। फ्रेंड्स, यदि आप सीटेट की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। Read the passage given below and answer the questions that follow by selecting the correct most appropriate options. Friends, इस पैसेज को पढ़ के क्वेश्चंस का आंसर्स देना है। फ्रेंड्स, इस पैसेज को आप लोग पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं इस पैसेज को पढ़ूंगी तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो मैं आपको डायरेक्ट क्वेश्चंस के आंसर्स करवा देती हूँ। चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number 121, pick the correct option to justify assertion. कथन दे रखा है। A, school closure due to the COVID nineteen pandemic has led to complete disconnect from education. COVID nineteen महामारी के कारण स्कूल बंद होने के कारण शिक्षा पूरी तरह से कट गई है। रीजन आर दे रखा है, vast majority of the children are being taught through community based classes, inadequate online और फ़ोन बेस्ड क्लासेस। यानी अधिकांश बच्चों को समुदाय आधारित कक्षाओं के माध्यम से ऑनलाइन या सर्वोत्तम कक्षाओं के माध्यम से पढ़ाया जा रहा है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका दोस्तों, वो हो जाएगा आपका option number 2, A is false and R is true. A वाला जो है ये रॉन्ग है और आर वाला जो है ये सही है। इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 122 number, given below are real life, for real life situations pertaining और, uh, to school education, which of the following option is correct. नीचे स्कूली शिक्षा से संबंधित 4 साल की स्थिति दी गई है, इनमें से कौन सा विकल्प सही है? A, uh, COVID nineteen pandemic, pandemic has led to complete school closure. COVID nineteen महामारी ने स्कूल को पूरी तरह से बंद कर दिया है। बी में देखा है one complete academic year has been totally lost, एक पूरा शैक्षणिक वर्ष पूरी तरह बर्बाद हो गया है। सी, लिटिल और almost no curricular learning has taken place, बहुत कम या लगभग कोई पाठ्यचर्या शिक्षण नहीं हुआ है। डी दे रखा है wide spread forgetting of learning from previous class, पिछली कक्षा से सीखने की व्यापक भूल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number 1, A and B. A and B जो है आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 123, Pick the correct, uh, pick the option which best given gives the meaning of the word pandemic as used in the passage. Pandemic का, अ, जो बेस्ट मीनिंग है आपका वो आपको बताना है। पेंडेमिक से रिलेटेड यानी कि साइनोनिम्स इसका पेंडेमिक का जो अर्थ है उसको आपको बताना है इंग्लिश में। वाइड स्प्रेड डिसीज, फैली हुई बीमारी, एक क्रॉनिक डिसीज, एक जीर्ण रोग या एक पुरानी बीमारी, a disease confined to one region, एक क्षेत्र तक सीमित एक बीमारी, a disease that has spread all over the world, एक ऐसी बीमारी जो पूरी दुनिया में फैल चुकी है। तो फ्रेंड्स मेरे हिसाब से इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, a disease that has has spread all over the world, जो पूरे संसार में फैल चुका है। इसका ऑप्शन, अ, जो दिया हुआ है उसमें वो गलत दिया हुआ है इसका आंसर। इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, a disease that has spread all over the world, ये बीमारी जो पूरी दुनिया में फैल चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 124 number, study the following statements, दिए गए कथन, अ, निम्न कथनों को अध्ययन करें यानी कि पढ़ें। अ, पहला ए दिया हुआ है, school closure had led to forgetting by students of what they had learn in this in the previous year. School बंद होने से छात्र पिछले साल सीखी हुई बातों को भूल जाते हैं। बी में दे रखा है, lack of foundational abilities will impact further learning, मूलभूत क्षमताओं की कमी सीखने के लिए प्रभावित करेगी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका दोस्तों वो हो जाएगा 4 number. Both A and B are wrong, A और बी दोनों ही गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 125 नंबर का question, pick the correct option to justify so how loss of learning be can be remedied. सीखने के नियमों को कैसे सुधारा जा सकता है इसका औचित्य सिद्ध करने के लिए सही विकल्प को चुनना है। असर्शन दे रखा है आपका, अ, कथन दे रखा है A, it can be ensured that learning loss does not happen, यह सुनिश्चित किया जा सकता है कि सीखने का नुकसान ना हो। राज-, अ, रीजन का, जो कारण है आर वो दे रखा है, however rigorous implementation of multiple strategies have to be used for maintain curricular achievement. हालाँकि अनियमित उपलब्धि को बनाए, अ, रखने के लिए कई रणनीतियों के रिवर्स कार्यान्वयन का उपयोग किया जाना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन आपका वो हो जाएगा option number 1, A is true but R is false. पहला ए वाला सही है आपका और जो इसका कारण है वो गलत दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 126 number question, Pick the right option to show how a baseline to cool, uh, uh, tool can be made to make a comprehensive assessment. एक व्यापक आकलन करने के लिए आप आधारभूत उपकरण कैसे बनाया जा सकता है यह दिखाने के लिए सही विकल्प चुनना है आपको, ठीक है। तो ए नंबर में दिया है assess all grade level competencies included in curriculum, पाठ्यक्रम में शामिल सभी ग्रेड स्तर की क्षमताओं का आकलन करके। बी में दे रखा है assess skills abilities that lead to future complex learning in language and maths, यानी कि कौशल और क्षमताओं का आकलन करके जो भविष्य में भाषा और गणित में जटिल सीखने की ओर ले जाते हैं। सी नंबर में दे रखा है assess all advanced concepts and skills in all subjects, सभी विषयों में सभी उन्नत अवधारणाओं और कौशल का आकलन करके। डी में दे रखा है assess core language skills and foundational maths operations and numericals, core भाषा कौशल और मूलभूत गणित संचालन और संख्या, अ, संख्यात्मक का आकलन करके। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number 2, A and C. A और सी वाला आंसर जो है आपका बिल्कुल सही है, ए वाला और सी वाला ये दोनों आपके बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 127 number question, pick the option which is opposite in the meaning to the word proficiency used in the passage. आपका जो प्रोफिशिएंसी वर्ड दे रखा है इस पैसेज में उसका बिल्कुल अपोजिट वर्ड इसमें से चुनना है नीचे दिए गए ऑप्शंस में से। तो आपका पहला दे रखा है एडवांस एबिलिटीज़, जिसका अर्थ होता है उन्नत क्षमताएँ। दूसरा दे रखा है इनएडिक्वेसी, जिसका अर्थ होता है अनुविता। कॉम्पिटेंस मीन्स होता है क्षमता और इनकॉम्पिटेंस मीन्स होता है अक्षमता। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, कॉम्पिटेंस यानी कि क्षमता। और इसका जो प्रोफिशिएंसी का मीन्स होता है वो होता है प्रवीणता। ये बिल्कुल अपोजिट वर्ड्स हो गए दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 128 number question, in the form of, uh, in the form of the underline word is a, the in the form of जो वर्ड दे, uh, वाक्य दे रखा है आपका के रूप में, uh, इन the form of का मतलब होता है के रूप में, तो इसमें जो फॉर्म वर्ड दे रखा है उसके नीचे अंडरलाइन की हुई है, तो ये आपका वर्ड क्या है, नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है या एडवर्ब है। तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, प्रोनाउन। क्या है ये, प्रोनाउन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 129 नंबर। फ्रेंड्स इसमें भी पैराग्राफ दे रखा है, इसको आप पढ़ लीजिए। यदि आपको पैराग्राफ पढ़ने में कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो आप हमें कमेंट करके बता दीजिए, हम पैराग्राफ को भी पढ़ के समझा देंगे आपको। चलिए फ्रेंड्स वन ट्वेंटी नंबर, 129 नंबर का क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Anxiety common before any examination can make a candidate. सामान्य चिंता किसी भी परीक्षा से पहले एक उम्मीदवार को बना सकती है।
ए में दिया है नर्वस, वरीड एंड स्ट्रेस, घबराया हुआ, चिंतित और तनावग्रस्त। Feel comfortable while facing new challenges, नई चुनौतियों का सामना करते हुए सह-, सहज महसूस कर, करता है। Experience different type of fear, विभिन्न प्रकार के भय का अनुभव। Suffer from mental health and discomfort, या फिर मानसिक स्वास्थ्य और परेशानी से पीड़ित। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका वो हो जाएगा option number 3, C and D are correct but not B, यानी कि सी वाला और डी वाला आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। Experience different type of fear, विभिन्न प्रकार के भय का अनुभव और मानसिक स्वास्थ्य और परेशानी से भी पीड़ित हो जाता है इंसान। नेक्स्ट क्वेश्चन है 130 number question, feeling of anxiety is sometimes helpful in performance, choose the, uh, statement which is not correct. Uh, क्या देखा है, फीलिंग ऑफ एंग्जाइटी, चिंता की भावना कभी-कभी प्रदर्शन में सहायक होती है। इसका जो choose the statement which is not correct, इसमें से उस स्टेटमेंट को चुनना है जो करेक्ट नहीं है, सही नहीं है। तो पढ़ लेते हैं। अ, फर्स्ट नंबर में दे रखा है encourage, encourages to move forward even after failure, असफलता के बाद भी आगे बढ़ने का हौसला देती है। 2, guides to cope up with the situation, स्थिति से निपटने के लिए मार्गदर्शन देती है। Motivates and creates mental energy, motivates and creates mental energy, प्रेरित करती है और मानसिक ऊर्जा देती है। Helps in focusing on target under pressure, दबाव में लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करने में मदद करती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, helps in focusing on target under pressure, दबाव में लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करने में मदद करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 131 number question, study the following statement, निम्न कथनों को पढ़िए। ऑप्शन नंबर ए दे, इसमें ए दे रखा है आपका examination stress can use, can cause debilitating, debilitating behaviour, जो परीक्षा का तनाव है वो दुर्बल व्यवहार का का-, व्यवहार का कारण बन सकता है। बी में दे रखा है examination nerves do not affect the most talented student, परीक्षा की जो नर्वसनेस है, जो घबराहट है, वो सबसे प्रतिभाशाली छात्रों को प्रभावित नहीं करती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number 1, A is right and B is wrong. इसका जो राइट आंसर है वो आपका ए वाला सही है और बी वाला गलत है, इसलिए 1 ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 132 number question, Which of the following is nearest in the meaning to the underlined word? निम्न में से कौन सा रे, कौन रेखांकित शब्द जो डेबिलेटिंग शब्द है, रेखा जिसके नीचे खिंची हुई अंडरलाइन है जिसके नीचे के अर्थ में निकटतम है, इससे निकटतम अर्थ रखने वाला जो वर्ड है वो कौन सा है? पहला है अंडर अंडर मीनिंग, तो इसका जो अर्थ होता है वो होता है कोकम, वीकनिंग कमज़ोर, स्ट्रेटनिंग सीधा और रिस्टोरेटिव मीन्स होता है मजबूत कर देने वाला। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number two weakening. Weakening means होता है कमज़ोर और ये दुर्बल का ही एक साइनोनिम है, निकट अर्थ देने वाला है। डेबिलेटिंग मीन्स होता है दुर्बल और वीकनिंग मीन्स होता है कमज़ोर, दोनों का ही एक ही अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 133 number question. A person who is high in test anxiety and takes the evaluative situation as personally threatening may not show one the following symptoms. एक व्यक्ति जो परीक्षण चिंता में उच्च है और व्यक्तिगत रूप से धम, धमकी देने पर मूल्यांकन की गई स्थिति को निम्न लक्षणों में से एक नहीं दिखा सकता, तो उसका जो लक्षण है वो क्या हो सकता है, कौन सा लक्षण वो नहीं प्रदर्शित करेगा? कंसंट्रेशन एकाग्रता, फियर डर, एंग्जाइटी एंड नर्वसनेस यानी चिंता और घबराहट, और फोर नंबर में इमोशनल एक्साइटमेंट भावनात्मक उत्साह। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option number three anxiety and nervousness. वह एंग्जाइटी यानी चिंता और घबराहट को प्रदर्शित नहीं करेगा, यह उसका लक्षण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वन थर्टी वन मिनट, कौन सा क्वेश्चन है? वन थर्टी फोर नंबर का question. Dash can cause test anxiety which adverse, adversely affects test performance. The underline clause is dash clause. जो अंडरलाइन किया गया क्लाउज है वो कौन सा क्लाउज है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number one principal clause. जो अंडरलाइन किया हुआ क्लाउज है which adversely affect test performance, ये जो क्लाउज है ये है प्रिंसिपल क्लाउज। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका one thirty five number, while preparing for examination, इसमें जो वाइल वर्ड दिया हुआ है जिसके नीचे अंडरलाइन की हुई है वो क्या है? नाउन है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है या कंजक्शन है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा option number four conjunction. While क्या है इस सेंटेंस में कंजक्शन का कार्य कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वन थर्टी सिक्स नंबर का question.
While teaching in a multilingual classroom, how can a teacher address the issue of diversity? 1 minute. Question क्या कह रहा है हमारा? While teaching in a multilingual classroom, how can a teacher address the issue of diversity? एक बहुभाषी कक्षा में पढ़ाते समय एक शिक्षक विविधता के मुद्दे को कैसे संबोधित कर सकता है? By mandating the compulsory use of school language in the classroom, कक्षा में स्कूली भाषा के उपयोग को अनिवार्य करके। By discouraging students to not speak in their mother tongue, छात्रों को अपनी मातृभाषा में ना बोलने के लिए प्रोत्साहित करके। By recognising the mother tongue of the student, छात्रों की मातृभाषा को पहचान करके। या फिर by ignoring the use of mother tongue, मातृभाषा के प्रयोग की उपेक्षा करके। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number 3, by recognising the mother tongue of the student, छात्रों की मातृभाषा को पहचान करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 137 number question. A 3-year-old child is able to perform simple communicative tasks using single word, phrase and short sentences. It represent the child skills of. एक 3 साल का बच्चा एक शब्द, वाक्यांशों और छोटे वाक्यों का उपयोग करके सरल संवाद का, अ, संवादात्मक कार्य करने में सक्षम है। उस बच्चे के कौशल का प्रतिनिधित्व करता है, यानी कि वो, अ, बच्चे का कौन सा कौशल है। अ, और एसी, और एसी पता नहीं क्या वर्ड है ये। लिटरेसी मीन्स होता है साक्षरता। थर्ड नंबर पे दिया है क्रिएटिविटी यानी कि रचनात्मकता, और फोर्थ नंबर पे दिया है लैंग्वेज लर्निंग यानी कि भाषा सीखना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number 4, language learning, भाषा सीखना। जो बच्चे का जो कौशल है वो क्या है? भाषा सीखने का, अभी वो भाषा सीख रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 138 नंबर का question, meta linguistic refers to. Meta भाषाई संदर्भित करता है। मेटा भाषाई क्या होता है, मतलब ये पूछा गया है। A person's ability to, not just understanding the language, ये व्यक्ति की न केवल भाषा समझने की क्षमता। A person's ability to communicate, ये व्यक्ति की संवाद करने की क्षमता। Person's ability to be able to reflect on language and how it works, व्यक्ति की भाषा और यह कैसे काम करता है पर प्रतिबिंबित करने में सक्षम होने की क्षमता। Person's ability to read and write in many language, व्यक्ति की में कई भाषाओं में पढ़ने और लिखने की क्षमता। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा option number 3, person's ability to be able to reflect on language and how it works, व्यक्ति की भाषा और ये कैसे काम करती है पर प्रतिबिंबित करने में सक्षम होने की क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 139 नंबर का question, A student has difficulty in recalling sequence of letters in words and frequently losing visual memory. This may be associated with. एक छात्र को शब्दों में अक्षरों के अनुक्रम को याद करने में कठिनाई होती है और दृश्य स्मृति में अक्सर हानि होती है। यह संबंधित हो सकता है। ये किससे संबंधित हो सकता है? डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, डिस्ग्राफिया, डिस्प्रैक्सिया। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन डिसलेक्सिया। वह पीड़ित है डिसलेक्सिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one forty number, which of the following language is not included in eighteenth eighth sorry eighth schedule of Indian constitution. हमारे संविधान की आठवीं अनु-, अनुसूची में निम्न में से कौन सी भाषा शामिल नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू भोजपुरी। भोजपुरी भाषा आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है। बोडो, संथाली और, और क्या है मणिपुरी, ये तीनों ही भाषाएं, आ, हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है one forty one number, an essential pre requisite for learning language is dash. भाषा के प्रति दृष्ट-, अ, सकारात्मक दृष्टिकोण है। सॉरी, भाषा, अ, an essential prerequisite for learning language is, भाषा सीखने के लिए एक आवश्यक पूर्व आवश्यकता क्या है? एक गुड टेक्स्ट बुक यानी कि एक अच्छी पाठ्यपुस्तक, मोटिवेशन प्रेरणा, पॉजिटिव एटीट्यूड टुवर्ड्स लैंग्वेज भाषा के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण, एक गुड टीचर या एक अच्छा शिक्षक। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा मोटिवेशन। भाषा सीखने के लिए जो आवश्यक पूर्व, अ, आवश्यकता है वो क्या है? मोटिवेशन यानी कि प्रेरणा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वन फोर्टी टू नंबर का question, the readers goes through the text quickly in order to get its central idea and substance, understand its organization and comprehends to, uh, the tone or intention of the writer. The sub skill of reading is known as. एक पाठक पाठ के माध्यम से अपनी केंद्रीय भावना और, अ, सा-, सा-, अ, सार को समझने, उसके संगठन को समझने और लेखक के स्वर या इरादे को समझने की कोशिश करता है, समझता है। This sub skill of reading is known as, उसके इस उपकौशल को किस रूप में जाना जाता है? स्किमिंग, हवा में घूमना या फिसलना, स्कैनिंग, अवलोकन करना, इंटेंसिव रीडिंग, गहरी पढ़ाई, अ, और फोर नंबर में दिया है एक्सटेंसिव रीडिंग या फिर अतिशय अभ्यास। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू स्कैनिंग, अवलोकन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा option number, question number one forty three, If a teacher is directing learners to work on place and meaning of word sentences, what could this is related to? यदि एक शिक्षक शिक्षार्थियों को शब्द वाक्यों के स्थान अर्थ पर काम करने के लिए निर्देशित कर रहा है तो यह किससे संबंधित हो सकता है? सेमने सेमन सॉरी सेमन वन मिनट सेमने सेमांटिक्स यानी कि अर्थ विज्ञान, फोनोलॉजी भाषाशास्त्र, मॉर्फोलॉजी आकृति विज्ञान या फिर सिंटैक्स वाक्य विन्यास। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर सिंटैक्स यानी कि वाक्य विन्यास से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one forty four number, an example of asynchronous communication is dash. एक अतुल्यकालिक संचार का एक उदाहरण है। न्यूज़पेपर यानी कि समाचार पत्र, इंस्टेंट मैसेजिंग तात्कालिक संदेश, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग तो आप लोग जानते ही हैं, इंस्टेंट चैट यानी कि तुरंत चैट यानी कि त्वरित चैट। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर वन न्यूज़पेपर यानी कि समाचार पत्र। नेक्स्ट है हमारा वन फोर्टी फाइव नंबर का question, which aspect of language should be seen mainly as a process of discovering usage and functions of items through exposures to spoken and written inputs. भाषा के किस पहलू को मुख्य रूप से बोले गए और लिखित इनपुट के माध्यम से वस्तुओं के उपयोग और कार्यों की खोज की प्रक्रिया के रूप में देखा जाना चाहिए। नंबर वन में है ग्रामर, बी दो में है स्किल्स यानी कि कौशल, फ्लुएंसी प्रवाह और प्रोफिशिएंसी प्रवीणता। जो इसका राइट आंसर है option number one grammar. Next question है वन फोर्टी सिक्स नंबर का question, one forty six number, if learning of language is not an automatic process then what is it associated with. यदि भाषा सीखना स्वतः प्रक्रिया नहीं है तो यह किससे संबंधित है? लैंग्वेज लर्निंग भाषा सीखना, लैंग्वेज is a system भाषा एक व्यवस्था है, लैंग्वेज एक्विजिशन भाषा अधिग्रहण या फिर लैंग्वेज is ever changing भाषा हमेशा बदलती रहती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number one language learning भाषा सीखना। यदि भाषा सीखना स्वतः प्रक्रिया नहीं है तो यह किससे संबंधित है? भाषा सीखने से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one forty seven number, grammar translation method of teaching mainly emphasizes on development of language skills dash. शिक्षण की व्याकरण अनुवाद पद्धति मुख्य रूप से भाषा कौशल के किस विकास पर जोर देती है? लिसनिंग, स्पीकिंग, सुनना, बोलना। One minute, one minute friends.
हाँ, फिर से पढ़ लेते हैं क्वेश्चन को। Grammar translation method of teaching mainly emphasizes on development of language language skills dash. भाषा यदि सॉरी शिक्षण की व्याकरण अनुवाद पद्धति मुख्य रूप से भाषा कौशल के विकास पर जोर देती है। लिसनिंग, स्पीकिंग, सीखना, आ, सुनना और बोलना, रीडिंग, राइटिंग, पढ़ना और लिखना, लिसनिंग, राइटिंग, सुनना और लिखना, स्पीकिंग, रीडिंग, बोलना और पढ़ना। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number two, reading and writing, पढ़ना और लिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one forty nine number question, one forty eight number, one forty eight number तो पीछे ही रह गया। Which of the following two skills are known as receptive language skills? निम्न में से कौन से दो कौशलों को ग्रहणशील भाषा कौशल के रूप में जाना जाता है? लिसनिंग, स्पीकिंग, सुन, सुनना और बोलना, रीडिंग, राइटिंग, पढ़ना लिखना, लिसनिंग, रीडिंग, सुनना पढ़ना, स्पीकिंग, राइटिंग, बोलना और लिखना। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option number three, listening and reading, सुनना और पढ़ना। सुनना और पढ़ना ये दो कौशल हैं जिन्हें ग्रहणशील भाषा कौशल के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका one forty nine number question. A teacher has instructed his students to prepare a slide presentation on a given topic. Students are to include pictures, graphics, media clips and links to resource. What competencies will students exhibit at the completion of this project? A teacher has instructed his students to prepare a slide presentation on a given topic. एक शिक्षक ने अपने छात्रों को दिए गए विषय पर एक स्लाइड प्रस्तुत कर, करने का निर्देश दिया है। Students are to include pictures, graphics, media clips and links to resource. छात्रों को चित्र, ग्राफिक्स, मीडिया क्लिप और संसाधनों के लिंक शामिल करने हैं। What competencies will student exhibit at the completion of this project? तो परियोजना के पूर्ण होने पर छात्र किस प्रकार का प्रदर्शन करेंगे, यानी कि किस आ, का सामग्री का प्रदर्शन करेंगे। तो जो इसका पढ़ लेते हैं ऑप्शन क्या दे रखा है, वन मिनट। पहले नंबर में दे रखा है analyse analyse the impact of society on media, media पर समाज के प्रभाव का विश्लेषण करेंगे। Recognise the media strategies to inform the persuade, सूचित करने और अनुसरण करने के लिए मीडिया रणनीतियों की पहचान। Demonstrate strategies and creative technique to prepare presentation using a variety of media, विभिन्न विभिन्न प्रकार के मीडिया के उपयोग करके प्रस्तुतिकरण तैयार करने के लिए रणनीतियाँ और रचनात्मक तकनीकों का प्रदर्शन।
चौथे में देखा है identify the aesthetic aesthetic effects of media presentation, media प्रस्तुति के सौंदर्य प्रभावों की पहचान। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number two, recognise the media's strategies to inform the pursuit, सूचित करने और अनुसरण करने के लिए मीडिया रणनीतियों की पहचान। Next and last question 150 number question, right to education act 2009 recommends the learning through the mother tongue. शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 मातृभाषा के माध्यम से सीखने पर टिप्पणी करता है। किस क्लास के लिए करता है? Up to eighth standard, up to fifth standard, up to tenth standard या अप टू सिक्स्थ स्टैंडर्ड। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा up to eighth standard, up to stand eighth standard यानी कि आठवीं कक्षा से ऊपर तक मातृभाषा में शिक्षा दी जानी चाहिए। यह शिक्षा का अधिकार 2009 में वर्णित किया गया है। नेक्स्ट, सॉरी फ्रेंड्स, ये लास्ट क्वेश्चन था आपका। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर अवश्य कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।